नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूज। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। एक बार फिर से मैं आपकी होस्ट तृप्ति लेकर आई हूं इस वक्त कंट्रोवर्शियल स्पेशल हमारा ये प्रोग्राम। इस प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं इस वक्त आर्यन खान की काउंसलिंग को लेकर पूरी डिटेल जो आई है। इसी के साथ सबसे बड़ी स्पेशल गुड न्यूज देना चाहेंगे कि अपने इक्यावन सौ करोड़ की संपत्ति जो आर्यन खान ने कमाई, जिसे वो और आगे बढ़ाना चाहते थे। आर्यन खान के जेल जाने के बाद शाहरुख की ब्रांड वैल्यू काफी गिरी, लेकिन बायजूस में दोबारा आर्यन खान को लेकर ट्रोल होने के बावजूद शाहरुख का नजर आना एक बार फिर से हेटर्स पर एस आर के के फैंस का जमकर करारा जवाब देना इस तरह सामने आया कि बॉलीवुड से सितारे ही सपोर्ट में नहीं बल्कि बड़े लॉयर्स भी आर्यन के सपोर्ट में बोल बैठे। जी हाँ, आपको बताना चाहेंगे हम हमारी इस खास रिपोर्ट में कि अभी तक संजय दत्त के लॉयर रहे rizwan merchant, सुप्रीम कोर्ट की लॉयर खुशबू जैन और फिर सपोर्ट में आए विकास सिंह तक ने समीर पर ऐसे निशाना बनाए कि uddhav thackery के स्टेटमेंट आने के बाद एन सी बी प्रेशर में है। तो आइए जानते हैं अब एन सी बी किस तरह रुख मोड़ रही है। देखिए रिपोर्ट।
जैसा कि आप भी जानते ही हैं, आर्यन खान की काउंसलिंग को लेकर लगातार चर्चा हो रही है। आखिरकार उनकी बेल से पहले सोलह अक्टूबर को कई घंटों तक आर्यन खान की काउंसलिंग चली है। मुंबई में ड्रग्स मामले में कॉर्डेलिया क्रूज में होने वाली रेव पार्टी के बीच आर्यन को दो अक्टूबर की देर रात एन सी बी के मेंबर्स ने पैसेंजर बनकर बाकी कई और लोगों के साथ पकड़ लिया और फिर उन्हें अपनी हिरासत में रखा और दूसरे ही दिन उन्हें गिरफ्तार किया गया। जिसके बाद एन सी बी ने ड्रग मामले पर कार्रवाई के बाद नशीले पदार्थ जब्त करके लाखों की कैश मिल जाने की खबर देते हुए कोर्ट में पेशी के दौरान आर्यन खान से इंट्रोगेशन में जो सबूत मिले हैं कि वो ड्रग्स लेते हैं, इन सब को पेश करते हुए उनकी मोबाइल रिकॉर्ड्स को बताते हुए तहकीकात पर इंटरनेशनल ड्रग मामले में उन पर होने वाले शक की बात करते हुए उन्हें जेल भेजा। अब एन सी बी की कस्टडी जब नहीं बढ़ाई गई तो आर्यन खान को सीधा एन सी बी की कस्टडी से कस्टडी से चौदह दिनों के लिए सीधा भेज दिया गया आर्थर रोड जेल में। ऐसे में आर्यन खान मामले पर अब जो है एन सी बी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede जो कि काफ़ी ज़्यादा निशाने पर रहे हैं आर्यन को गिरफ्तार करने के मामले पर। बॉलीवुड इंडस्ट्री के कई बड़े कलाकारों के निशाने पर वो रहे। लोगों का ये कहना है कि आर्यन खान को लेकर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। बॉलीवुड के बादशाह खान shahrukh khan के बारे में बात की जाए तो शाहरुख अपने बेटे आर्यन खान की वजह से सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा ट्रोलिंग का सामना कर चुके हैं। बीस तारीख तक आर्यन खान को जेल में ही रहना है। अब एक बड़ी रिपोर्ट आई है एन सी बी के जोनल डायरेक्टर sameer wankhede ने आर्यन खान की जब काउंसलिंग की तो काउंसलिंग के दौरान आर्यन खान से कई चीज़ें उनसे कबूल करवाते हुए sameer wankhede ने आर्यन के बयानों को रिकॉर्ड किया। जी हाँ, जेल से बाहर जाने के बाद वो क्या करेंगे पूछा गया आर्यन खान से, तो उन्होंने कहा, आर्यन खान ने कहा गरीबों और कमज़ोर लोगों की सहायता करेंगे आर्यन खान। आर्यन खान ने sameer wankhede से प्रॉमिस किया कि एक दिन ऐसा वो ज़रूर कुछ करके दिखाएंगे जिससे समीर को आर्यन पर गर्व होगा। मुंबई सेशन कोर्ट में गुरुवार को क्रूज ड्रग्स पार्टी मामले में सुनवाई थी, लेकिन आर्यन को बेल नहीं मिला। लेकिन जो वादे आर्यन खान ने किए हैं इस बात की तरफ इशारे कर रहे हैं कि समीर उन्हें अब बेल देने से नहीं रोकेंगे। sameer wankhede की टीम ए एस जी को आर्यन को बेल देने के लिए तैयार कराएगी। आर्यन की बेल के खिलाफ वो नहीं है। आर्यन की जमानत पर फैसला सुरक्षित रखा गया। बीस अक्टूबर को इस केस पर सुनवाई होने वाली है और इससे पहले आर्यन को तैयार किया गया है ताकि वो किसी भी तरह से परेशानी खड़ा ना करे, बाहर जाने के बाद कुछ गलत ना करे और एविडेंस को स्पॉइल करने की कोशिश ना करे। अब आर्यन की तरफ से अमित देसाई, सतीश मानशिंदे और एन सी बी की तरफ से additional solicitor general Anil Singh ने दलीलें अपनी अपनी पेश की। अब सलमान खान के दोनों ही करीबी वकील रह चुके हैं, सतीश मानशिंदे और अमित देसाई। सलमान को वो बेल दिला चुके हैं। अब आर्यन खान को जो है सो trial number N nine five six के तौर पर पेश किया गया, जो कि बत्तीस सौ कैदियों के बीच आर्थर रोड जेल में है और उनके साथ वैसा ही ट्रीट किया जा रहा है जैसा बाकी कैदियों के साथ। जैसे फैंस निराश भी हैं। सोशल मीडिया पर आर्यन को ज़रूर ट्रोल किया गया, लेकिन किसी को भी जेल में नाम से ही नम, उसके नंबर से पुकारा जाता है, तो आर्यन खान को इसी नाम से पुकारा गया, जो काफ़ी तकलीफ देह है। कैदी नंबर दे दिया गया आर्यन खान को, तो जेल में काफ़ी परेशान आर्यन खान को जेल से निकालने की कोशिश पूरी की जा रही है, क्योंकि जेल में आर्यन खान खाना नहीं खा पा रहे हैं और बाहरी खाना खाने की अनुमति है ही नहीं। घर के ही कपड़े पहन रहे हैं जेल में आर्यन खान। ये भी खुलासे हुए हैं। ये सच है कि आर्यन खान को बाकी कैदियों के कपड़े नहीं बल्कि घर के ही कपड़े पहनने की इजाज़त मिली है, जो थोड़ी राहत की खबर है, क्योंकि आर्यन को जेल की कपड़े पहनाए जाए तो शाहरुख की इस शहजादे की हालत और तकलीफ देह हो सकती है। ये आपको जानकारी देना चाहेंगे हमारे इस खास रिपोर्ट में। एक बार फिर से बहुत ही ज़्यादा खास तौर पर देखा जाए तो आर्यन खान को लेकर यह चर्चा जाहिर तौर से सवालों के घेरे में है कि sameer wankhede ने आर्यन खान की काउंसलिंग तो कराई, लेकिन क्या वाकई में सिर्फ उन्हें बेल दिलाने के लिए काउंसलिंग कराई गई है? क्योंकि इशारे तो इस तरफ ही हैं पूरी तरह से। sameer wankhede के स्टेटमेंट्स की बात की जाए तो आर्यन खान मामले में जेल में बंद आर्यन खान ने वीडियो कॉल से शाहरुख और गौरी से बात जब की तो काफ़ी वो रोए भी थे, ये भी कहा जा रहा है। कॉल के जरिए शाहरुख और मां गौरी से जो बात की, उन्होंने कहा कि वो यहाँ से निकलना चाहते हैं। आर्यन ने गुड बॉय बनने का वादा किया है। शाहरुख के बेटे ने एन सी बी से सीधा कहा है कि वो गरीबों की फाइनेंशियली मदद करेंगे, एक अच्छा इंसान बनेंगे। आर्यन खान के केस में इन्वेस्टिगेशंस के बीच जो है महाराष्ट्र मिनिस्टर्स ने और महाराष्ट्र के सी एम uddhav thackery ने एन सी बी पर जो है सो अपना प्रेशर भी बनाया है और इसलिए आर्यन खान के वादे जो sameer wankhede से हैं इस बात की तरफ इशारे करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ ये इस तरह का वादा कर रहे हैं ताकि किसी भी तरह से आर्यन खान को जो है सो जेल से बाहर निकाला जाए। वैसे आपको जानकारी देना चाहेंगे, उनकी प्रॉमिस की बात की जाए तो वाकई में प्रॉमिस से तो मालूम चलता है कि आर्यन खान को इस वक्त जो है जेल में रखकर जो है नई पहचान जो मिली है, इसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में रहे हैं। आर्यन खान को पूरी तरह से सपोर्ट करते हुए देखा जा रहा है एन सी बी की टीम को। एन सी बी की टीम ने आर्यन के खिलाफ एक शब्द बाहर आकर नहीं कहा। अधिकारियों से कहा है कि जेल के बाहर आने के बाद वो खास तौर पर मदद करेंगे सभी लोगों की जिन्हें ज़रूरत है उनकी मदद की। बता दें हम आपको, shahrukh khan ने इक्यावन सौ करोड़ की संपत्ति अर्ज रखी है अपने बच्चों के लिए, यानी कि आर्यन खान, अबराम खान, सुहाना खान के लिए। शाहरुख गौरी सेल्फ डिपेंडेंट होने के साथ देश के पावरफुल व्यक्तियों में शामिल है। गौरी इंटरनेशनल डिजाइनर के तौर पर काम करती है, इंटीरियर डेकोरेटर के तौर पर होम डेकोर उनका ऑल ओवर वर्ल्ड चलता है। shahrukh khan तो बतौर एक्टर और साथ साथ में एंटरटेनर उन्होंने टी वी से लेकर बॉलीवुड और बैंड इंडोर्स करने तक हर जगह बड़ी पहचान बना रखी है। अब आर्यन खान ने जो वादे किए हैं, आर्यन खान ने कह दिया अभी अब कभी कुछ गलत नहीं करेंगे, जिसकी वजह से वो चर्चा में आए। काउंसलिंग सेशन में आर्यन ने ये भी कहा, मैं एक दिन ऐसा ज़रूर करूंगा जिससे लोगों को उन पर गर्व हो, उनके पिता को उन पर गर्व हो। उन्होंने इस बारे में नहीं बताया कि उन्होंने क्या गलत किया जिसकी वजह से उन्हें इस तरह से ट्रीट किया गया, लेकिन अपना मनपसंद खाना आप कैंटीन में खा रहे हैं आर्यन खान, जो पहले बिस्कुट के सहारे ही रह रहे थे।
आप सभी ने जाना आज के शो में हमारे बीच हमने बात किया है आर्यन खान के बारे में। अब वक्त हो चला है आप सभी से इजाजत लेने का, वक्त हो गया है आप सभी से यही विदा लेने का। फिर लौटेंगे जल्द आप सभी के बीच आर्यन खान को लेकर ऐसी ही तमाम अपडेट्स हम आपको देंगे। आज के शो कंट्रोवर्शियल स्पेशल में इतना ही। लौटते हैं बी टाउन से जुड़ी तमाम खबरें लेकर। आर्यन की काउंसलिंग की इसलिए बात आई है क्योंकि वाकई में आर्यन खान की बेल की तैयारियां अब एन सी बी की तरफ से भी की जा रही है। तो अब इस पर आपकी क्या राय है, आप हमें जरूर बताएं। फिलहाल लेते हैं इजाजत, नमस्कार।